साल 2023 Bollywood के 10 सबसे बेहतरीन movie cameo जिन्होंने लोगों के दिल को जीत लिया। किसी मूवी में की जाने वाली छोटे पर इम्पोर्टेंट रोल को cameo कहा जाता है। Cameo रोल आमतौर पर बहुत छोटा रोल होता है और फिल्म की मुख्य कहानी पर ज़्यादा असर नहीं डालता है, पर उस एक्टर के स्टारडम से वो एक यादगार पल बन जाता है। Cameo रोल पाने के लिए आपके पास स्टारडम होना बेहद ज़रूरी है। या तो इंडस्ट्री में डीप रिलेशन होने चाहिए या फिर किसी दूसरे क्षेत्र में अच्छा प्रभाव या लोकप्रियता होनी चाहिए। आमतौर पर cameo के लिए बड़े सेलिब्रिटी फीस नहीं लेते हैं, पर कभी-कभी कुछ सेलिब्रिटी अच्छे खासे पैसे चार्ज करते हैं। अब तक की माने तो सलमान खान ने 2018 में आई फिल्म ज़ीरो में सबसे महंगा cameo रोल किया था। उस रोल के लिए उन्होंने 50 करोड़ रुपए 50 करोड़ रुपए चार्ज किए थे। ज़ीरो फिल्म में शाहरुख खान लीड रोल में थे। नमस्कार दोस्तों, Bolly Trend में आपका स्वागत है। 2023 में Bollywood फिल्मों में कई शानदार cameo हुए। आज हम बात करने वाले हैं 2023 के 10 सबसे बेहतरीन movie cameo के बारे में, जिन्होंने अपने खास उपस्थिति से फिल्मों में जान डाल दी। नंबर 10 पर आती है जाह्नवी कपूर, सारा अली खान और अनन्या पांडे। मूवी थी रॉकी और रानी की प्रेम कहानी। इन stars का cameo फिल्म में एक सॉन्ग में आया था, जिसने गाने को और भी ग्लैमरस बना दिया। इस फिल्म के डायरेक्टर थे करण जौहर और प्रोड्यूस किया था धर्मा प्रोडक्शन ने। नंबर 9 पर cameo था कार्तिक आर्यन का। मूवी थी तू झूठी मैं मक्कार। कार्तिक आर्यन ने इस फिल्म में एक मजाकिया cameo किया था। इनके इस किरदार ने फिल्म के कॉमेडी को और तड़का लगाया। नंबर 8 पर विकी कौशल। मूवी थी डंकी। डंकी में विकी कौशल का cameo दर्शकों ने बेहद पसंद किया। उनका यह रोल फिल्म में एक नई ताजगी लाता है। नंबर 7 बॉबी देओल। मूवी थी एनिमल। लॉर्ड बॉबी देओल का एनिमल में ग्रे शेड वाले किरदार के रूप में था, जो फिल्म की जान बन गया। इस फिल्म बॉबी के इस किरदार को दर्शकों ने खूब सराहा, जिसमें लॉर्ड बॉबी को गूंगा बहरा विलन दिखाया, जो बहुत ही खूंखार था। नंबर 6 ऋतिक रोशन। मूवी थी टाइगर 3। ऋतिक सर ने टाइगर 3 में अपने किरदार कबीर के रूप में एक धमाकेदार cameo किया। उनका यह रोल फिल्म के लिए एक बड़ी सरप्राइज एंट्री साबित हुआ, जो कि क्लोजिंग क्रेडिट सीन था। नंबर 5 शाहरुख खान। फिल्म थी टाइगर 3। शाहरुख खान ने टाइगर 3 में अपने किरदार पठान के रूप में एक यादगार cameo किया। यह cameo न केवल फिल्म में एक्शन सीक्वेंस को और भी रोमांचक बनाता है, बल्कि आने वाले समय में दोनों किरदारों के बीच एक बड़े क्रॉसओवर की झलक भी दिखाता है। नंबर 4 पर है शेफाली शाह। फिल्म थी नियत। शेफाली शाह ने नियत में एक छोटा सा लेकिन प्रभावशाली cameo किया।
जिसने फिल्म के रहस्यमयी माहौल को और भी गहरा कर दिया। उनका किरदार दर्शकों के मन में कई सवाल छोड़ जाता है। नंबर तीन, संजय दत्त, मूवी थी जवान। बड़ी सरप्राइज एंट्री के साथ संजू बाबा ने इस मूवी में cameo किया। इस रोल को डायरेक्टर एटली ने मूवी के क्लाइमैक्स सीन में डाल दिया था। ऑडियंस ने इसको बहुत पसंद किया। नंबर दो, दीपिका पादुकोण, मूवी थी एक बार फिर जवान। इस फिल्म में दर्शकों को इमोशनल करने वाला cameo दीपिका ने किया, जो कि शाहरुख खान की पत्नी के रूप में था। और अब बारी आती है नंबर एक की। तो 2023 का नंबर एक cameo किया था सलमान भाईजान ने। फिल्म थी पठान। इस फिल्म को सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया था। उन्होंने भाईजान के किरदार को एक फाइट सीन में दिखाया था, जो कि लोगों को बहुत पसंद आया। और शायद अब वैसे इन सब cameo में आपको कौन सा cameo सबसे ज़्यादा पसंद आया? ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए Bolly Trend को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हम आपके लिए Bollywood के अलग अलग टॉपिक्स पर नए नए और भी मज़ेदार वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।